तो आज होगा onpassive कंपनी का पर्दाफाश। जो onpassive का हिस्सा है आज के समय में, उन सभी के लिए onpassive की कमाल की अपडेट लेकर आया हूं। onpassive से जुड़ी तीन बातों को बताऊंगा। सबसे पहला पॉइंट, onpassive के जो फाउंडर है ऐश मुफारे, उन्होंने कुछ टाइम पहले बीइंग स्पोर्ट्स चैनल के साथ टाई अप किया था, जिसमें भी कतर में जितने भी इंटरनेशनल लेवल पर गेम होंगे उन सभी के गेमों का मेन स्पॉन्सर onpassive होगा। इससे होगा क्या, स्पॉन्सर बनने की वजह से 70 मिलियन से ज्यादा ऑडियंस की नजर onpassive पे होगी और 40 मिलियन से ज्यादा सोशल मीडिया के फॉलोअर्स। दोस्तों इसकी जैसी कंपनी शायद ही आज तक किसी ने देखी होगी जिसने आने से पहले लोगों की नींद उड़ा दी। दोस्तों onpassive ने दुबई के अल सफा मेट्रो स्टेशन का नाम बदलकर onpassive रख दिया, जिसका प्रूफ आप विकीपीडिया, गूगल में प्रूफ चाहिए। दोस्तों onpassive मेट्रो स्टेशन बनने का मतलब यानी नाम चेंज करने का मतलब क्या है, साल भर में 22 करोड़ से ज्यादा लोग वहां पर ट्रेवल करते हैं, तो उन सभी के दिमाग में अच्छे से सेट करने के लिए इस वीडियो का लास्ट पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। 10 से 12 मार्च को world women entrepreneur summit Abu Dhabi में होने वाला है। उसमें जो onpassive है वो पूरे प्रोग्राम की फंक्शन की जिम्मेदारी ले रहा है और साथ में जितना भी प्रोग्राम वहां पर चलेगा एआई टेक्नोलॉजी रोबोट का यूज होगा onpassive के। दोस्तों डब्ल्यू डब्ल्यू ई एस यानी वर्ल्ड वुमन एंटरप्रेन्योर समिट 2023 के जितने भी स्पॉन्सर है उनमें से एक नाम onpassive का भी है। तो दोस्तों इतनी सारी बातों से अंदाजा लगा सकते हो onpassive आने वाले समय में तहलका मचाने वाली है। माना अभी तक इसका कोई प्रोडक्ट नहीं आया, लेकिन जो भी बातें मैंने आपको बताई है इससे ये चीज क्लियर होती है कि onpassive आज के समय में जितना भी काम ये कर रहा है, दुनिया में हर किसी के दिमाग में नाम होगा, मुंह पे नाम होगा onpassive. ये अपनी जड़ों को गहरी करते जा रहा है। और जो मैंने onpassive के ऊपर वीडियो बनाई थी सीबीआई की जांच वाली, उस वीडियो को देखना बिल्कुल मत भूलना और साथ में इन वीडियो को शेयर करना अपने लोगों के साथ। तो मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद।